दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा whatsapp backup delete kaise करते हैं। अगर आप whatsapp का बैकअप डिलीट कर देंगे तो कोई भी बंदा आपकी चैट को रिस्टोर नहीं कर पाएगा। बैकअप को डिलीट करने से पहले आपको ये चेक करना होगा कौन सी जीमेल आईडी के अंदर आपने whatsapp का बैकअप लिया है। इसके लिए आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है, यहाँ चैट पर क्लिक करना है, यहाँ आपको चैट बैकअप पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे गूगल अकाउंट, इस पर क्लिक करके आपको चेक कर लेना है कौन सी जीमेल आईडी में आपने whatsapp का बैकअप लिया है। यहाँ पर मैंने ये वाली जीमेल आईडी में whatsapp का बैकअप लिया है। अब यहाँ दोस्तों आपको क्या करना है, whatsapp को बंद करना है और ऐप ड्रॉ में आना है और आपको देखना है आपके मोबाइल में एक ऐप होगा google drive नाम से, ये देखेंगे ड्राइव लिखा हुआ है, यही वाला ऐप आपको ओपन करना है। इसके बाद इसके अंदर आपको देखना है कौन सी वाली जीमेल आईडी से आपने लॉगिन किया है। आप देखेंगे ऊपर में यहाँ पर जीमेल की प्रोफाइल दिखाई देगी, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको वही जीमेल आईडी सिलेक्ट करना है जिसके अंदर आपने whatsapp का बैकअप लिया है। ठीक है, जैसे कि मैंने पहले से सेट कर रखी है। इसके बाद ऊपर में आपको यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा बैकअप्स, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद कुछ टाइम पेज लोड होगा और यहाँ पर आपको whatsapp का बैकअप दिखाई देगा। आप देख सकते हैं ऊपर में मेरे मोबाइल का बैकअप है और नीचे whatsapp का बैकअप है। लास्ट बैकअप कब हुआ था वो भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। बैकअप को डिलीट करने के लिए थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर डिलीट बैकअप पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको डिलीट बटन मिल जाएगा। बैकअप को डिलीट करने से पहले कुछ बातें मैं आपको बता दूं। अगर आप अपना बैकअप डिलीट करते हैं, इसके बाद अगर आप दोबारा से whatsapp को, अ, डाउनलोड करते हो, इंस्टॉल करते हो, तो आपका बैकअप आपको वापस नहीं मिलेगा। इसी तरह से अगर आपके बैकअप की फाइल किसी ने कॉपी करके अपने पास रख ली है तो दोस्तों वो आपके बैकअप को रिस्टोर भी नहीं कर पाएगा। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर डिलीट बटन पर क्लिक कर देना है। डिलीट पर क्लिक करने के बाद पूरी तरह से आपका जो सारा के सारा whatsapp का बैकअप था वो डिलीट हो जाएगा। फिर दोस्तों आप खुद भी उसे रिस्टोर नहीं कर पाएंगे और कोई और बंदा भी। और यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है, अगर आप चाहते हैं आगे से whatsapp का बैकअप अपलोड ना हो google drive में, तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग करना होगी, बैकअप टू google drive, इस पर आपको क्लिक करना है। अगर ये डेली, वीकली, मंथली पर सेट होगा तो उस टाइम के मुताबिक whatsapp का बैकअप जीमेल आईडी के अंदर, google drive के अंदर अपलोड होता रहेगा। अगर आप ऐसा नहीं चाहते तो आपको इसे नेवर पर सेट करना है। नेवर पर सेट करने के बाद आप whatsapp में जितनी भी चैट करेंगे उसका बैकअप google drive में अपलोड नहीं होगा। अगर दोस्तों आपको ये video थोड़ा सा भी पसंद आया है तो video को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना।